जोड़ पूर बार मेर रोड पर इस्थित धवा गाउं में कल देर रातक यूको बैंक के एटियम में लूट का प्रयास किया गया आपको बता दे कि लूटेरा इस एटियम में रखे लाखों रुपए तक नहीं पहुच पाया लेकिन उसने रुपए बाहर निकालने के लिए एटियम मसीन को पूरी तरीके से छतिग्रज कर दिया आपको बता दे कि एटियम लूट का प्रयास का पूरा घटना करम वहां लगे कैमरे में कैद हो गया वही पुलिस इस एटियम की देख रेक करने वाली कमपनी टी एमाई की रिपोर्ट पर लुटेरी की तलास में जुटी है आपको बता दे धवा में यूको बैंक के एटियम की देख रेक का जिम्मा टी एमाई नाम की कमपनी को सौपा हुआ है वही इस एटियम में कल रात करीब देड़ बजे एक लुटेरा घुसा आया उसने एटियम के बाहर लगे सटर को नीचे से बीच में उचा कर दिया इसके बाद पेट के बल लेट कर वा एटियम में घुस गया इस दोरान ऐसा लग रहा था कि उसका कोई साथी बाहर खड़ा है वही बाहर से उसे कुछ औजार देता रहा लुखी के औजार लेकर अंदर घुसे लुटे रहे ने एटियम को तोड़ इसमें रखे पैसे निकालने का फोग प्रयास किया काफी मसकत के बावजूद वह पैसे निकालने में विफल रहा इस दोरान उसने जम कर एटियम में तोड़ फोड़ करड़ा ली रुपए हाथ नहीं लगने पर वह भाग बिकला आपको बता दे कि सुबा कुछ लोगों ने सटर छतिग्रस देखा तो बैंक मैनेजर चंदरप्रकास को इसकी सूच न दी उन्होंने एटियम की देखरे करने वाली कंपनी की मैनेजर सुरेस बडियार को बताया सुरेस ने बताया कि इस एटियम में 22.42 लाग रुपए भरे हुए थे वहीं लुटेरो ने इसमें तोर फोड कर पैसे निकालने का भरपूर प्रयास किया लेकिन वह विपल रहे इससे सारे रुपए बच गया आपको बता दे कि पुलिस सीजी टीवी फुटेज को देखकर लुटेरे की पहचान करने का प्रयास कर रही है वीडियो रिपोर्ट आई पी अल